गुड मॉर्निंग बच्चों, आज मैं आपको क्लास टेंथ नगीन प्रकाशन का प्रश्नावली टू ए का प्रश्न क्रमांक संख्या एट कराने जा रही हूँ। बच्चों, मेरा गला बैठा है तो लेकिन आपका कोर्स पीछे ना हो, इसलिए मैं आपका ये वीडियो करा दे रही हूँ। देखो, क्वेश्चन है हमारे पास x square plus two under root में टू एक्स और माइनस सिक्स, हमें इसका शून्यक निकालना है। तो सबसे पहले देखो, रूट के नंबर से बच्चे घबराते हैं, थोड़ा सा वीडियो मैं आपको बड़ा कर दूंगी, लेकिन आप समझ लेना कि एकदम अच्छे से मैं आपको समझा दूंगी। देखो, हमें करना क्या है, सबसे पहले तो आप ये वाला नंबर एक्स स्क्वायर इसको वैसे का वैसे ही लिख दो। देखो, हमने यहाँ लिख दिया एक्स स्क्वायर, ये जो वैसे एक्स स्क्वायर था मैंने एक्स स्क्वायर वैसे का वैसे लिख दिया। अब ये बीच का नंबर देखो, ये है टू रूट टू, इस सिक्स का मल्टीप्लाई हम यहाँ करेंगे। देखो यहाँ कोई नंबर नहीं है ना, यानी वन है, तो यानी सिक्स वन ज़ा सिक्स। अब सिक्स का आप देखो ऐसा नंबर निकालो, सिक्स का ऐसा फैक्टर निकालो कि ये आपका बीच का नंबर मल्टीप्लाई करें तो सिक्स आ जाए, बीच का नंबर हमें ऐसा बनाना है, और प्लस या माइनस करें तो टू रूट टू आ जाए। इसके लिए आप देखो, इसके लिए समझो, यहाँ देखो रफ में समझ लो, सिक्स का फैक्टर होता है, सिक्स के दो फैक्टर होते हैं, एक होता है आपका देखो टू और एक थ्री, ये दो सिक्स के फैक्टर हो गए ना, यानी टू थ्री ज़ा सिक्स। अब इन्हीं दोनों नंबर से हमारा ये नंबर मिलेगा। अगर आप अब सबसे पहले आप देखो ये जो रूट टू है, हम इसको ये रूट टू टू को हम कैसे लिख सकते हैं, टू को हम लिख सकते हैं, देखो रूट टू और रूट टू, दो रूट टू रूट टू ले लिया हमने, तो ये क्या बन गया आपका टू बन गया ना। रूट की वैल्यू का मतलब होता है आधी वैल्यू, तो हमने आधी वैल्यू आधी वैल्यू को ले लिया तो पूरी वैल्यू हो गई। अब अगर आप देखो तो ये आधी आधी वैल्यू पूरी हो गई। हम इसको अगर नंबर ऐसा बना लें कि और यहाँ से एक इसका थ्री ले लेते हैं, तो हमने ले लिया देखो थ्री, और यहाँ ले लिया रूट टू, थ्री इसका ले लिया, रूट टू इसका ले लिया, और इधर हमने एक देखो एक रूट टू बचा ना भाई, थ्री देखो एक थ्री ले लिया, एक रूट टू ले लिया, एक रूट टू बचा है ना, ये रूट टू यहाँ हम देखो यही रूट टू ले लेंगे, ये हमने रूट टू ले लिया। अब फिर से देखो समझो, हमने इसको दो फैक्टर करा था टू का, क्यों हमने टू ही लिया, क्योंकि रूट में टू था है ना, हमने टू को तोड़ दिया, तोड़ दिया तो टू रूट रूट टू में हो गया, देखो दो root two two root two कर दिया, टू रूट टू का मतलब आधी आधी वैल्यू यानी पूरी वैल्यू हो गई। अब क्या बचा हमारे पास, ये थ्री, तो हमने क्या लिख दिया देखो थ्री, और यहाँ पर ये टू रूट टू, ये वाला एक रूट टू चला गया, एक रूट टू बचा, ये रूट टू हमने यहाँ ले लिया। अब देखो ये बना कैसे, भाई two root two two root two, इसको तोड़ के देखते हैं देखो। अच्छा पहले देखो माइनस करना है हमें, क्या क्या बनाना है माइनस करने पर कि ये हमारा आ जाए टू रूट टू। तो देखो थ्री रूट टू में से एक रूट टू चला गया तो बचा कितना, टू रूट टू, यानी ये बन गया ना। फिर से देखो ये थ्री रूट टू है, एक रूट टू माइनस हो गया तो बचा कितना, टू रूट टू, यानी ये नंबर बीच का बन गया। और यहाँ देखो ये थ्री और ये टू, टू की वैल्यू कितनी हो गई, दो दो कट गया तो बचा दो, सिक्स हो गया ना। समझ में आया आपको? हमें वही नंबर लिख देना है यहाँ पर। अब आप देखो यहाँ हम क्या लिख देंगे, यहाँ साइन सबसे पहले ये वाला प्लस का लगा दो। इसको हमने क्या बनाया, इसको हमने बनाया थ्री रूट टू और एक्स तो आप एक्स लिख ही दो। फिर दूसरा माइनस का साइन ले लो, वही जो एक रूट टू बचा था ना, रूट टू ले लिया और रूट टू के साथ भी एक्स लगा दो। फिर ये माइनस का सिक्स, ये हमने पूरा पूरा लिख दिया। अब हमें इसमें से देखो कॉमन लेना है। अब कॉमन के लिए क्या करो, सबसे पहले तो इसमें एक्स है और इसमें भी एक्स है, तो आप क्या करो एक एक्स कॉमन ले लो। इसका एक एक्स बचा, यहाँ हमने एक एक्स लिख दिया, साइन देखो प्लस का लगा दिया। यहाँ कितना देखो ये एक्स बाहर जा चुका है ना, क्या बचा है थ्री रूट टू, देखो थ्री रूट टू ये हमने लिख दिया। अब आप क्या करो, देखो ये बीच का ये जो नंबर है आपको यही नंबर ब्रैकेट में उठा के यहाँ रख देना है। अब सबसे पहले तो यही देख लो, यही नंबर आपने उठा के यहाँ रख दिया तो आपका क्या नंबर हो गया, देखो x plus three root two, यही नंबर बन गया ना। अब बीच में कौन सा ऐसा नंबर ले लोगे कि यहाँ पर ये कट जाए तो ये नंबर आ जाए। आप अगर यहाँ पर देखो, यहाँ साइन माइनस का है, यहाँ साइन प्लस का है, यानी साइन चेंज हो गया ना, तो हमें बीच में माइनस का नंबर लेना है। देखो बच्चों यहाँ साइन माइनस का था, यहाँ साइन प्लस का है, तो यानी यहाँ जो भी नंबर आएगा वो आएगा तो माइनस में। अब आप देखो हमने यहाँ पर देखो एक्स, यहाँ पर क्या है आपके पास टू रूट टू है ना, यहाँ देखो बीच में हमने टू रूट टू ले लिया। अब ये टू रूट टू से ये नंबर कैसे बना ये भी आप देख लो। ये देखो सिक्स है, देखो टू रूट टू और टू रूट टू मिला के क्या बन गया, आधा आधा नंबर पूरा हो गया, यानी टू और टू थ्री ज़ा सिक्स, ये नंबर बन गया ना। बस कुछ नहीं करना है, आप इधर वाला नंबर ब्रैकेट वाला उठा के यहाँ रख देना और जो पहले वाले में नंबर नहीं हो वही उठा के रख दो। एक्स बाहर चला गया, यहाँ टू रूट टू हो गया। कॉमन निकाल लो, देखो क्या बन गया, पहला देखो ये रख दो x plus three root two पहला हो गया, और दूसरा क्या बन गया, यहाँ देखो एक्स माइनस ये रूट टू, ये आपके पास दो शून्यक निकल आए ना। अब इन दो शून्यक को हम ज़ीरो के रूप में रखते हैं, कैसे, x plus three root two equals to zero और यहाँ है आप x minus two root two equals to zero. तो ये देखो x इक्वल्स टू क्या बन गया ये आपका, ये यहाँ नंबर प्लस का था दूसरी साइड चला गया तो माइनस का हो गया, तो माइनस का नंबर आपके पास क्या बन गया, माइनस का बन गया थ्री रूट टू। ये एक शून्य का आपका निकल आया। इधर देखो यहाँ पर आ गया आपके पास एक्स और ये माइनस का है ना, दूसरी साइड चला गया तो प्लस का हो गया, यानी रूट टू, दो शून्यक निकल आया आपको। अब हमें इसकी जांच करनी, देखो जांच करने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ लिख दो जांच, अब सूत्र आप लिख दो। देखो जांच करने के लिए हमें लिखना है शून्यकों का योगफल ये बराबर होता है आपके माइनस एक्स का गुणांक और बटे में एक्स स्क्वायर का गुणांक। अब देखो एक्स, एक्स का गुणांक क्या होता है, यहाँ क्वेश्चन में आप देख लो, ये जो नंबर है एक्स का गुणांक यानी टू रूट टू, ये एक्स का गुणांक है और एक्स स्क्वायर का गुणांक कुछ नहीं है तो वन है। ये आपका अचर पद है माइनस सिक्स है। अब सबसे पहले देखो ये जो शून्यक निकला है इनका योग निकालते हैं। कैसे, शून्यक का योग निकालने के लिए देखो सबसे पहले हमने लिख दिया टू रूट टू, फिर साइन, आप कुछ भी नंबर पहले ये भी लिख दो वो भी लिख दो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। प्लस का साइन लगा दिया, फिर हमने क्या लिख दिया minus three root two, plus minus minus, यानी देखो two root two minus three root two. अब टू रूट टू में थ्री रूट टू में से एक रूट टू चला गया तो कितना बचा टू रूट टू, और साइन किसका माइनस का, यानी माइनस का टू रूट टू, ये बन गया। अब इधर देखते हैं, यहाँ देखो ये माइनस का साइन तो ऑलरेडी हमने लगा दिया, और एक्स का गुणांक कितना है हमारे पास, एक्स का गुणांक है हमारे पास टू रूट टू, और नीचे एक्स स्क्वायर का गुणांक है वन, हम इसके नीचे भी वन लगा सकते हैं। देखो सेम नंबर बन गया ना, ये और ये दोनों नंबर बराबर हो गए। अब जांच करने के लिए हमें दूसरा निकालना है, वो करना है हमें शून्यकों का गुणनफल, वो बराबर होता है अचर पद और बटे में एक्स स्क्वायर का गुणांक। देखो ये हमने लिख दिया ना कि शून्यकों का गुणनफल किसके बराबर है, अचर पद और बटे में एक्स स्क्वायर का गुणांक। अब इसका गुणनफल निकाल लेते हैं। देखो हमने लिख दिया सबसे पहले रूट टू और multiply minus three root two. देखो मल्टीप्लाई एक साइन माइनस का है तो आंसर में तो माइनस ही आएगा। टू रूट टू से टू रूट टू मल्टीप्लाई हो गया तो क्या बचा, आधी आधी वैल्यू खत्म हो गई तो बचा टू और थ्री टू ज़ा सिक्स, यानी नंबर कितना आ गया, नंबर सिक्स। यहाँ से फिर से इसको समझ लो कि देखो ये आधा और ये आधा मिला के क्या हो गया पूरा, यानी टू हो गया, और टू को थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया तो सिक्स हो गया, अपॉन में हमने वन लगा दिया। इधर भी देखो अचर पद का गुणांक कितना है माइनस सिक्स और एक्स स्क्वायर का गुणांक वन, दोनों बराबर हो गए ना ये दोनों। बस यही हमें इसमें प्रूफ करना था। बच्चों रूट के नंबर मुश्किल नहीं होते, थोड़ा सा समझने की ज़रूरत होती है। और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना, मैं आपको नगीन प्रकाशन के सारे क्वेश्चन देती रहूँगी। बाय बच्चों।